तबला वादक के रूप में लोकप्रिय उस्ताद जाकिर हुसैन यकीनन स्वतंत्रता के बाद के युग में हमारे देश के सबसे प्रसिद्ध तबला वादक हैं। इन वर्षों में उन्होंने न केवल भारत में बल्कि दुनिया भर में कई प्रतिभाशाली संगीतकारों के साथ प्रदर्शन किया है। तबले की आवाज़ को कई अंतर्राष्ट्रीय समारोह और कार्यक्रमों में ले जाने के बाद वह एक प्रसिद्ध अंतर्राष्ट्रीय हस्ती बन गए। अंततः उन्हें कई अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्मों में भी काम करने का अवसर मिला। उन्होंने फ्यूजन के शानदार कार्यों का निर्माण किया, जो भारतीय और विदेशी दोनों दर्शकों के लिए नया था। कुल मिलकर भारतीय ताल को लोकप्रिय बनाने में उनका योगदान अपार है। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है नीतीश पांडे और ये एक पर्सनैलिटीज वीडियो की सीरीज़ है, जिसमें हर एक पर्सनैलिटी पे मैं आपको बताऊँगा। ये बहुत ही एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आई रिक्वेस्ट एवरीवन कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक एंड कमेंट करें। आप इस चैनल पे यूपीएससी रिलेटेड सब्जेक्ट्स को भी पढ़ सकते हैं, जिनके प्लेलिस्ट हम लोगों ने बनाया है। ये सारा कंटेंट फ्री ऑफ कॉस्ट है। जो भी सीरियस यूपीएससी एस्पिरेंट्स हैं वो वाइस सर को कांटेक्ट कर सकते हैं on WhatsApp seven two double zero six eight one six seven five test series और Foundational Videos के लिए। Early life and education. Zakir Hussain का जन्म प्रसिद्ध तबला वादक उस्ताद अल्लाह रखा के पुत्र के रूप में हुआ था। काफी कम उम्र से ही उनका झुकाव तबला की ओर था। जाकिर एक विलक्षण प्रतिभा का बच्चे बच्चा था और जब वह 12 वर्ष का था तब तक वह संगीत कार्यक्रमों में प्रदर्शन करने के लिए दौरा करना शुरू कर दिया था। इसने उन्हें बहुत कम उम्र में पहचान और प्रसिद्धि दिलाई। अपने स्टेज शो के साथ उन्होंने अपनी शिक्षा पर भी ध्यान केंद्रित किया और महिमा में सेंट माइकल हाई स्कूल गए और अंततः मुंबई में सेंट जेवियर्स में स्नातक की उपाधि प्राप्त की। उन्होंने अपनी पीएचडी भी की और वॉशिंगटन विश्वविद्यालय से संगीत में डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त की। अपने शुरुआती विश्वम दशा में उन्होंने अक्सर संयुक्त राज्य का दौरा करना शुरू कर दिया और प्रति वर्ष 150 से कम संगीत कार्यक्रमों में प्रदर्शन किया। कैरियर। उन्होंने पश्चिमी संगीतकारों के साथ सहयोग किया और पूरे समय इसी तरह बने रहे। उन्होंने ज़्यादातर अमेरिकी बैंड के साथ काम किया। प्रसिद्ध बैंड द बीटल्स के साथ उनकी साझेदारी एक विशेष उल्लेखन के योग्य है। उन्होंने वर्ष 1971 में एक अमेरिकी साइकेडेलिक बैंड शांति के साथ भी रिकॉर्ड किया। 1975 में उन्होंने जॉन मैकलॉघलिन के साथ शक्ति बैंड में काम किया। इस बैंड में John McLaughlin, Zakir Hussain, A L Shankar, T H Vikku Vinayakam और ए आर राघवन भी थे।
सत्तर के दशक के अंत तक शक्ति को भंग कर दिया गया था। हालाँकि कुछ साल बाद नए सदस्यों के साथ बैंड को रिमेंबर शक्ति का नाम से फिर से जोड़ा गया। पुनर्जीवित बैंड ने सैटरडे नाइट इन बॉम्बे और द बिलीवर जैसे कई एल्बम जारी किए। उन्होंने अड़तीसवें मॉन्ट्रो जैज फेस्टिवल में भी प्रदर्शन किया। जाकिर हुसैन ने अपना पहला एल्बम मेकिंग म्यूज़िक वर्ष उन्नीस सौ सतासी में रिलीज़ किया, जिससे अब तक के सबसे प्रेरित ईस्ट वेस्ट फ्यूजन एल्बम में से एक घोषित किया गया था। फ़िल्म कैरियर। जाकिर हुसैन ने कई फ़िल्में जैसे कि in custody, mystic Mysore, heat and dust आदि के लिए संगीत तैयार किए हैं। मलयालम फ़िल्म वन प्रस्थम के लिए उनकी रचना, जिसे प्रतिष्ठित कान फ़िल्म समारोह में प्रदर्शित किया गया था। कुछ अन्य फ़िल्में जिनके लिए उन्होंने संगीतमय स्कोर पर काम किया है, उनमें शामिल हैं Apocalypse Now, Little Buddha, Saaz, Mr and Mrs Iyer और वन डॉलर कड़ी। जाकिर ने कई फ़िल्में में भी अभिनय किया, जिनमें से अधिकांश में अपनी संगीत प्रदर्शन का प्रदर्शन किया है। फ़िल्म हीट एंड डस्ट में इंदर लाल के चरित्र का उनका चित्रण अभी अविस्मरणीय है। उन्होंने the speaking hand Zakir Hussain and the art of Indian drum and the Zakir and his friend जैसे कुछ शानदार वृत्त चरित्रों में भी अभिनय किया। जहाँ जाकिर एंड his friend साल उन्नीस में रिलीज़ हुई थी, वहीं द स्पीकिंग हैंड 2003 में रिलीज़ हुई थी। कंट्रीब्यूशन। उस्ताद जाकिर हुसैन को समकालीन विश्व संगीत आंदोलन को आकार देने में सबसे महत्वपूर्ण व्यक्तियों में से एक माना जाता है। तबले को विश्व मंच पर ले जाने के लिए उन्हें अक्सर श्रेय दिया जाता है। उनके कई सहायकों ने उनके कई सहायकों ने ऐसा कहा है। उन्होंने दुनिया को यह भी दिखाया कि तबला, जिसे एक युग में, जिसे एक युग से पहले एकमात्र ताल माना जाता था, संगीत समारोह में एक मुख्य वाद्य के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। यह विश्वास कि उन्होंने बहुतों में पैदा किया, हमारे संगीत समारोह को देखने के तरीके को बदल दिया। तबला वादक के रूप में उनकी उपलब्धियों ने कई युवा आकांक्षी तबला वादक को प्रेरित किया और कई इंडो वेस्टर्न सहयोग के लिए दरवाजे खोले। अवार्ड्स। तो उन्हें पद्मश्री से नवाजा गया था 1988 में। उसके बाद उन्हें पद्म विभूषण भी दिया गया 2002 में और 2012 में उन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड्स दिया गया था। और कई सारे अवार्ड्स हैं जिससे जिस, जिससे जाकिर हुसैन जी को नवाजा गया है, लेकिन मैंने यहाँ पे सिर्फ़ तीन ही दिया है।
आशा करते हैं कि आपको जाकिर हुसैन जी की जीवनी के बारे में आइडिया हो गया होगा। ये एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो था हम लोगों की तरफ से। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।